आज हम बनाएंगे सुपर टेस्टी macroni, जिसमें मेयोनी डालने से ये और भी टेस्टी हो जाएगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sunita ki Cooking recipe में। आज हम बनाएंगे macroni. Macroni बनाने के लिए मैंने macroni ले ली है। अब इनको बॉईल करेंगे। बॉईल करने के लिए पानी गर्म हो चुका है। इसमें एक चम्मच नमक और एक चम्मच ऑयल का डाल देते हैं। अब macroni डालने के बाद इसको दो मिनट तक पकाएंगे। अब मैंने इसका मसाला तैयार करने के लिए एक प्याज ले लिया था, शिमला मिर्च, हरी मिर्च, लहसुन और दो टमाटर कद्दूकस करके रख लिए हैं। अब मैंने फ्राई पैन रख दिया है। इसमें एक चम्मच ऑयल और एक चम्मच घी का डाल दिया है। सबसे पहले इसमें लहसुन डाल देते हैं। लहसुन को भूनेंगे। इसके बाद इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। और प्याज डाल देते हैं। प्याज को थोड़ी देर तक भूनने के बाद इसमें शिमला मिर्च डालेंगे। अच्छे से भून लेते हैं। अब शिमला मिर्च डाल देते हैं। आप ज़रूर बना के देखिए ऐसे, ये बहुत ही टेस्टी होते हैं और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। नमक डाल दिया स्वाद अनुसार, मिर्च डाल देते हैं। अब इसको अच्छे से भूनेंगे। अब ये भुन चुका है। इसमें मेयोनी डाल देते हैं, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा क्रीमी टेक्सचर आ जाता है। लगभग दो चम्मच मेयोनी डाली मैंने। अब इसमें macroni डाल देते हैं। macroni डालने के बाद इसे पकाना नहीं है, सिर्फ मसाला की कोटिंग करनी है macroni पे। उसके बाद ढक्कन लगा के थोड़ी देर तक छोड़ देंगे। अब ये तैयार हो चुकी है, गैस ऑफ कर देते हैं। अब हमारी macroni बनके एकदम तैयार है। बहुत ही टेस्टी macroni बन रखी है। आप ज़रूर बना के देखिए और मुझे बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हाँ, Bell icon को भी दबा दीजिए। मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। धन्यवाद।